कुकुम्बर्स की असली मिठास और जूसीनेस तो घर के उगाए हुए कुकुम्बर्स में ही होती है। तो चलिए जानते हैं पॉट्स में इनको कैसे उगाएँ। सबसे पहले हमें एक अच्छा सॉइल मिक्स बनाना है, जिसमें गार्डन सॉइल के अलावा होगा खाद, कोकोपीट या सूखी पत्तियाँ और बोन मील। अगर मिट्टी चिकनी है तो रेत भी ज़रूर मिलाएँ। और हमें चाहिए कम से कम 12 इंच गहरा पॉट या ग्रो बैग। बीज से या पौध से शुरुआत कर सकते हैं, लेकिन बीज के लिए अभी थोड़ा सा लेट है तो बेहतर होगा कि हम मार्केट से सैपलिंग्स खरीद के लाएँ और उसको इस मिट्टी में लगाएँ। सभी बेल वाली सब्जियों के लिए सपोर्ट बहुत ज़रूरी है, उसके बिना वो बहुत अनमैनेज्ड होती है और कई बार आसपास के पौधों को भी जकड़ लेती है। इन बेलों को हम कई तरीके से सपोर्ट दे सकते हैं, रस्सी की सहायता से, स्टिक्स की सहायता से या कोई वायर फ्रेम की हेल्प से। ट्रस बास्केट के क्रीपर नेट्स इस पर्पज के लिए परफेक्ट है। अगर बेल को सपोर्ट नहीं मिलेगा तो फ्रूट का साइज भी छोटा होगा और फ्रूट्स की संख्या भी कम से कम रह जाएगी। हालाँकि पॉलिनेशन का काम पॉलिनेटर्स का है, लेकिन फीमेल फ्लावर फ्रूट में कन्वर्ट हो उसको इंश्योर करने के लिए हैंड पॉलिनेशन बहुत ज़रूरी है। हैंड पॉलिनेशन करने के एक हफ्ते के अंदर आप जूसी और फ्रेश कुकुम्बर्स हार्वेस्ट कर सकते हैं। Happy gardening!